हेलो गाइस, नमस्कार, आपका बहुत बहुत स्वागत है शिक्षा न्यूज़ यूट्यूब चैनल पे। फ्रेंड्स, उत्तराखंड वाले बच्चों के लिए जो है बहुत बड़ी जो है खुशखबरी है। उत्तराखंड में जो है फाइनली जो है काफ़ी टाइम के बाद पटवारी और लेखपाल के पदों पे जो है विज्ञप्ति जारी हो गई है और इसका नोटिफिकेशन जो है UKSSSC की ऑफिशियली वेबसाइट पर भी जाके आप देख सकते हैं। अभी जो मैं आपको इसका ऑफिशियली नोटिफिकेशन भी दिखा दूंगा और मैं पटवारी और लेखपाल की जो रिक्वायरमेंट आई है और उसके बारे में जो है मैं आपको उसका पूरा प्रोसेस बताऊंगा कि आप फॉर्म कब से कब तक भर सकते हैं, फ़ीस क्या रखी गई है, एग्जामिनेशन कब तक होगा और कौन-कौन बच्चे जो हैं इस फॉर्म के लिए जो है अप्लाई कर सकते हैं और आपकी एज इसमें क्या होने वाली है। तो बच्चा, जो भी बच्चा जो है इस वीडियो को देख रहा है, खासकर उत्तराखंड वाले बच्चे, तो इस वीडियो को जो है लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर कर देना और भी बच्चों पे शेयर कर देना और बच्चों को बता देना कि पटवारी और लेखपाल की जो वैकेंसी है वो आ गई है। और स्टार्ट करते हैं फ्रेंड वीडियो को और देख लेते हैं क्या इन्होंने डेट दी है, इंपॉर्टेंट डेट्स और क्या इंपॉर्टेंट डेट्स नहीं है। ठीक है, तो ये जो वैकेंसी है UKSSSC की तरफ से जो है ये वैकेंसी जारी की गई है और इसकी जो इम्पोर्टेंट डेट्स की बात करें तो इसकी इम्पोर्टेंट डेट्स क्या होने वाली है वो मैं आपको बताता हूँ। देखिए फ्रेंड्स, जो इसकी इम्पोर्टेंट डेट्स हैं यहाँ पे आपको स्क्रीन पे भी दिख रहा होगा, थोड़ी छोटी हो गई स्क्रीन, ये आपको स्क्रीन पे भी दिख रहा होगा कि आपकी जो फॉर्म ऑनलाइन जो फॉर्म का एप्लीकेशन लिंक है UKSSSC जो है वो कल से जो है वो एक्टिवेट कर देगा, यानी 22, आज 21 है, 22 से जो है ये फॉर्म का जो है लिंक एक्टिवेट कर देगा। और इन्होंने जो अभी लास्ट डेट दे रखी है फॉर्म अप्लाई करने की 5 अगस्त 2021, काफ़ी टाइम है ये, आप मान के चलिए कि 10 दिन आपके जून के हो गए, जुलाई कम से कम आप मान के चलिए 50 से 60 दिन जो है आपको फॉर्म भरने के लिए दिए गए हैं। ये बहुत अच्छी चीज़ है क्योंकि अभी लॉकडाउन देखिए खुला खुला है, कहीं खुला है कहीं बंद है, कहीं ऐसी स्थिति चल रही है, तो इन्होंने जो है UKSSSC ने जो है काफ़ी टाइम दिया है फॉर्म भरने के लिए, यानी कल से जो है आप इसका फॉर्म का लिंक एक्टिवेट हो जाएगा और आप जो इसकी लास्ट डेट है 5 अगस्त 2021 तक जो है आप इसका फॉर्म भर सकते हैं। ठीक है, कल से स्टार्ट हो जाएगा, 5 अगस्त 2021 तक जो है आप इसका फॉर्म भर सकते हैं। फ़ीस की पेमेंट जो है आप 7 अगस्त 2021 तक कर सकते हैं। अभी मैं आगे बताता हूँ आपको इसकी कितनी फ़ीस है और कितनी फ़ीस नहीं है। अगर जनरल ओबीसी एंड ईडब्ल्यूएस वाले बच्चों से जो है थ्री हंड्रेड रुपीज़ जो है वो चार्ज लिया जा रहा है जनरल ओबीसी एंड ईडब्ल्यूएस वाले बच्चों से। एससी एसटी है तो आपसे वन फिफ्टी रुपीज़ चार्ज लिया जाएगा। जनरल ओबीसी ईडब्ल्यूएस से three hundred and one fifty rupees जो है वो एस सी एस टी वाले बच्चों से इस फॉर्म के लिए लिया जाएगा। जो आपकी एज काउंट होएगी एक सात दो हज़ार बीस, एक सात दो हज़ार बीस तक जो है, मैं अभी मैं आपको एज भी दिखा देता हूँ उसमें कितनी कितनी एज मांग रखी है। अगर आप पटवारी के लिए भरते हैं तो आपकी उम्र जो है कम से कम 21 वर्ष एंड मैक्सिमम जो है 28 ईयर तक होनी चाहिए। एज रिलैक्सेशन ओबीसी वाले बच्चों को तीन साल, एससी एसटी वालों को पाँच साल एज रिलैक्सेशन जो है इस फॉर्म में दिया जाएगा। और वहीं बात करते हैं लेखपाल के लिए। लेखपाल के लिए जो है इसमें जो है थर्टी फाइव ईयर, इक्कीस से थर्टी फाइव तक जो है इसमें एज दी गई है। ठीक है, एज रिलैक्सेशन इन्होंने बोला है कि वो दिया जाएगा। वैकेंसी जो आई है इस बार उत्तराखंड में 513 वैकेंसी है। 513 वैकेंसी पे जो है इसका विज्ञापन जारी किया गया है। इसमें देखिए अलग-अलग वैकेंसी है। एंड पटवारी की बात करें तो थ्री डबल सिक्स जो है पटवारी के लिए वैकेंसी है। 147 जो है आपकी इसमें लेखपाल के लिए वैकेंसी है। दोनों वैकेंसी जो है इन्होंने एक साथ दी है और इसका एग्जामिनेशन जो कंडक्ट कराएगा यूके ट्रिपल एस ही एग्जामिनेशन इसका कंडक्ट कराएगा। वहीं इसकी क्वालिफिकेशन की बात करें तो बैचलर ऑफ डिग्री, यानी आपको जो है इस फॉर्म को भरने के लिए जो है ग्रेजुएशन की डिग्री चाहिए, चाहे आपने ग्रेजुएशन बीए करा हो, बी कॉम करा हो, बीएससी करी हो, बीटेक करा हो या इससे रिलेटेड कुछ भी आपने कोर्स या ग्रेजुएशन किया हो तो आप जो है इस फॉर्म को भर सकते हैं। कल से फॉर्म का लिंक एक्टिवेट कर आ, किया जाएगा। पाँच तारीख से जो है पाँच तारीख तक जो है आप पाँच अगस्त 2021 तक जो है आप इसका फॉर्म भर सकते हैं। तीन सौ और डेढ़ सौ रुपये जनरल ओबीसी वाले बच्चों से तीन सौ, एस सी एस टी वाले बच्चों से डेढ़ सौ रुपये जो है इस फॉर्म के लिए लिए जा रहे हैं। बाकी और कुछ इतना कोई ख़ास फॉर्म में है नहीं कुछ, बाकी इन्होंने यही बता रखा है, ग्रेजुएशन बताया गया है इस फॉर्म को भरने के लिए जो है आपके पास जो है इसमें ग्रेजुएशन की जो है एक डिग्री होनी चाहिए, तभी जो है आप इस फॉर्म को भर सकते हैं। तो अब जो है मैं आपको सीधा जो है इनकी ऑफिशियली वेबसाइट पे लेके चलता हूँ। जो यूके ट्रिपल एस सी की जो ऑफिशियली वेबसाइट है वहाँ पे जो है मैंने एक इनका जो है डाउनलोड कर लिया था इसका क्या कहते हैं पटवारी और लेखपाल का इस विज्ञापन जो इन्होंने ऑफिशियल नोटिफिकेशन से मैंने लिया गया है। तो यहाँ पे देखिए आपको यहाँ पे दिख रहा होगा ये जो ऑनलाइन फॉर्म जो बनना जो स्टार्ट होएंगे 22 तारीख से जो है इसके फॉर्म बनना स्टार्ट होएंगे। 5 अगस्त जो है इन्होंने लास्ट डेट दे रखी है। परीक्षा का शुल्क जो है आप debit card, credit card, net banking के थ्रू जो है परीक्षा का शुल्क कर सकते हैं। और इनकी जो परीक्षा होने के जो चांसेस हैं नवंबर 2021 बता रखा है इन्होंने, नवंबर 2021 तक जो है इनके परीक्षा होने के चांसेस हैं। पेपर आपका ऑफलाइन होगा, पूरी तरह से ऑफलाइन होगा। अगर आपको किसी भी तरह की कोई भी प्रॉब्लम आती है तो इन्होंने ये नंबर दे रखे हैं, यहाँ पे मैं आपको नंबर बता भी देता हूँ। यहाँ पे इनका जो नंबर है nine five Two zero double nine double one seven four, ये इनका मोबाइल नंबर है। इसमें आप कोई भी जानकारी ले सकते हैं और ये आपको एक ईमेल आईडी भी दे रखी दे रखी है इन्होंने। अगर आपको कुछ प्रॉब्लम आती है इस फॉर्म को भरने में तो आप इनकी ईमेल आईडी से भी पूछ सकते हैं। आप इसका फॉर्म जो है ऑल ओवर इंडिया से जो है आप इसका फॉर्म भर सकते हैं, बट आपको जो है कैटेगरी वो उसमें जनरल कैटेगरी में ही फॉर्म भरना होगा। इस चीज़ का आपको ध्यान देना है। 366 जो है पटवारी के लिए वैकेंसी है। अलग अलग जो है डिस्ट्रिक्ट वाइज इन्होंने वैकेंसी दे रखी है। तो जैसे बागेश्वर है, बहुत से चमोली है, बहुत सारे ज़िले हैं, सब ज़िलों के लिए इसमें जो है अलग अलग वैकेंसी दे दे रखी है। वहीं लेखपाल के लिए बात करते हैं, लेखपाल के लिए जो है 147 वैकेंसी है। और इसमें जो आपकी उम्र, जैसे मैंने इसमें जो सैलरी है मैं आपको बताता हूँ, लेवल फाइव जो इसमें आपकी वेतन मिलेगा, लेवल फाइव में आपको वेतन मिलेगा उन्नीस उन्नीस उनतीस हज़ार दो सौ से बयानवे हज़ार बयानवे हज़ार तीन सौ तक जो है आपका वेतन जा सकता है अगर आप पटवारी के लिए अप्लाई करते हो तो। तो आपका जो है इसमें इसके बाद जो है आपकी इसमें दौड़ भी होगी। इसकी जो मैं आपको एक सेपरेट वीडियो बनाऊंगा, उसमें जो है मैं आपको सारा कुछ बता दूंगा। ठीक है फ्रेंड्स, तो मैंने इन दोनों भर्ती के बारे में बता दिया है आपको। फिर भी अगर आपको कोई भी डाउट है, कोई भी कुछ भी अगर आपको समझ में नहीं आया, आप इसका फॉर्म जो है ऑल ओवर इंडिया से जो है आप इसका कहीं भी रहते हो तो आप इसका फॉर्म जो है वो भर सकते हैं। आपकी जो जॉब लगी वो उत्तराखंड में ही लगेगी, बस आपको इस चीज़ का जो है ध्यान रखना है और आपको जो है जनरल कैटेगरी में ही फॉर्म भरना पड़ेगा। चाहे आप किसी भी कैटेगरी से बिलोंग करते हो, आपको जनरल कैटेगरी में फॉर्म भरना होगा। ये इनका जो है टोल फ्री नंबर है, आप इनके टोल फ्री नंबर से भी जानकारी ले, ले सकते हैं। अगर कुछ पूछना है इनसे, इन फॉर्म से रिलेटेड या कुछ भी अगर आपको कुछ पूछना है। फाइनल ईयर वाले बच्चे नहीं भर सकते जब तक कंप्लीट आपके पास जो है ग्रेजुएशन की डिग्री होनी चाहिए। जब इन्होंने इसकी पाँच अगस्त से पहले पहले, जब जो इसकी लास्ट डेट है पाँच अगस्त से पहले पहले जो है आपकी ग्रेजुएशन की डिग्री जो है आपके हाथ में होनी चाहिए, जब ही जो है आप इसका फॉर्म भर सकते हैं, अन्यथा आप जो है इसका फॉर्म नहीं भर सकते। इन्होंने साफ साफ कह रखा है। इसकी जो एग्जामिनेशन होएगा इसमें जो आएगी सामान्य हिंदी, सामान्य अध्ययन जो उत्तराखंड में पूछा जाता है वही सारी चीज़ें जो है इसमें भी पूछी जाएगी। ठीक है फ्रेंड्स, तो फ्रेंड्स बस इस वीडियो में फिर इतना ही। तो आप जो है इस वीडियो को जो है शेयर कर देना और भी बच्चों पे शेयर कर देना और भी बच्चों को बता देना कि उत्तराखंड में जो है पटवारी और लेखपाल काफ़ी बच्चे हैं ऐसे हैं जो बहुत टाइम से जो है पटवारी के लिए जो वैकेंसी नहीं आई थी, लेखपाल के लिए वैकेंसी नहीं आई थी। तो फाइनली जी देखिए अभी जो है अब आपको पता है कि इलेक्शन भी आने वाले हैं उत्तराखंड में और यूपी में और और भी अन्य ज़िलों में जो है इलेक्शन होने वाले हैं। तो उत्तराखंड में भी जो है अब आपको जो है और भी वैकेंसी देखने को मिलेगी। इसके बाद आपको इससे इसकी क्या कहते हैं, उत्तराखंड पुलिस की देखने को मिल सकती है, एसआई की देखने को मिल सकती है। बहुत जल्द जो है आपका नोटिफिकेशन इसका भी रिलीज़ हो सकता है। तो आप जैसे पढ़ाई कर रहे थे वैसी पढ़ाई करते रहिए, अपनी पढ़ाई बिल्कुल ना छोड़ें। और इसके रिगार्डिंग जो है मैं आपको फ़िज़िकल और इसकी क्या कहते हैं क्वालिफिकेशन तो मैंने आपको बता दिया, इसमें सब्जेक्ट कौन-कौन से आएंगे इसके लिए जो मैं सेपरेट वीडियो जो है आपके लिए लेके आ जाऊंगा। अगर आपने चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दें ताकि वीडियो का जो है नोटिफिकेशन आपके पास मिलता रहे यूट्यूब से। ठीक है फ्रेंड्स, तो फ्रेंड्स मिलते हैं फिर और वीडियो के साथ। आप इस वीडियो को जो है शेयर कर दीजिए, अगर आप नए हो चैनल पे तो सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन दबा दीजिए और लाइक करके जरूर जाना है वीडियो को। ठीक है फ्रेंड्स, तो चलिए फ्रेंड्स फिर धन्यवाद फ्रेंड्स वीडियो देखने के लिए।